गुड मॉर्निंग क्लास आज का टॉपिक है modern atomic model by Schrodinger. हमने एटॉमिक थ्योरी पढ़ी, फिर मैंने आपको Schrodinger वेव इक्वेशन के बारे में बताया और उसमें साई और साई का सिग्निफिकेंस भी बताया। तो जो Schrodinger का मॉडर्न modern atomic model दिया, उसमें इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर को बताया गया। जो इलेक्ट्रॉन होता है उसमें वेव नेचर पाया जाता है अकॉर्डिंग टू Schrodinger. तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो Schrodinger है, Schrodinger Schrodinger का जो atomic modern atomic modern atomic model था वो किस पे बेस्ड था? वो आपका इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर पे बेस्ड था, वेव नेचर पे बेस्ड था। ओके, डी डी ब्रॉगली की थ्योरी में मैंने बताया था जो इलेक्ट्रॉन होता है उसमें वेव नेचर और पार्टिकल नेचर दोनों होता है। ओके, जो मॉडर्न थ्योरी थी वो इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर को डिफाइन कर रही थी, इलेक्ट्रॉन के वेव वेव नेचर को अच्छे से डिस्क्राइब कर रही थी। इस मॉडल के अकॉर्डिंग जो एटम होते हैं उसमें दो पार्ट होते हैं। अगर कोई एटम है, एटम है तो उसमें टू पार्ट होते हैं। फर्स्ट पार्ट आपका क्या होता है? पॉजिटिव न्यूक्लियस बोला गया, न्यूक्लियस, और जो सेकंड पार्ट होता है वो न्यूक्लियस, जैसे आपका ये न्यूक्लियस है उसके सराउंडिंग जो ये थ्री डी स्पेस होता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है, ऑर्बिटल कहलाता है। क्या कहलाया है दूसरा पार्ट? ऑर्बिटल। कोई पर्टिकुलर स्पेस नहीं था, बस वो थ्री डी स्पेस जहाँ पे इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है उसको ऑर्बिटल बोला। Clear first point. Second point में बोला गया कि जो एटम होता है, एटम में न्यूक्लियस के बाहर उसके इलेक्ट्रॉन डिफरेंट डिफरेंट शेप्स और एनर्जी के एटॉमिक ऑर्बिटल में डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। मतलब सपोज ये हमारा एटम है, इसके बाहर जो इलेक्ट्रॉन होता है और वो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिटल में और डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी लेवल में रहते हैं। जैसे एस ऑर्बिटल में भी हो सकता है, पी ऑर्बिटल में भी हो सकता है, डी ऑर्बिटल में भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉन एफ ऑर्बिटल में भी हो सकता है, टू एस में भी हो सकता है, वन एस में भी हो सकता है, टू पी में भी हो सकता है, फोर पी में भी हो सकता है, थ्री डी में भी हो सकता है और फोर डी में भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए एनर्जी क्या है, डिफरेंट है, इसकी एनर्जी लो है और इसकी एनर्जी हाई है।
यहाँ पे भी देखो एनर्जी डिफरेंट है, यहाँ पे सेकेंड शेल में है, यहाँ फोर्थ शेल में है, यहाँ भी देखो एनर्जी डिफरेंट है। तो सेकेंड पॉइंट में बोला गया जो modern atomic model था Schrodinger का, उसमें पहला तो ये बोला गया कि जो एटम होता है, एटम में जो इलेक्ट्रॉन होता है वो वेव नेचर शो करता है और एटम के दो पार्ट होते हैं, एक न्यूक्लियस होता है, दूसरा थ्री डी, वो थ्री डी स्पेस न्यूक्लियर के न्यूक्लियस के बाहर जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं। सेकेंड पार्ट में बोला गया कि ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन यहाँ थ्री डी स्पेस में रिवॉल्व कर रहे हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिटल में डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी में डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। कैसे? जैसे आप एस ऑर्बिटल बनाते हो, आप पी ऑर्बिटल बनाते हो और आप डी ऑर्बिटल बनाते हो। एस में एक ऑर्बिटल होता है, पी में तीन ऑर्बिटल होते हैं और डी में पाँच। एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। इस ऑर्बिटल में देखो मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन, इस ऑर्बिटल में देखो मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन। यहाँ भी अगर हम भरेंगे, ठीक है, तो एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। क्लियर? लेकिन दो इलेक्ट्रॉन तो आएँगे, लेकिन इनकी जो स्पिन होगी वो कैसी होगी? अपोजिट होगी। थर्ड पॉइंट में बोला गया हाइड्रोजन एटम में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है जिससे कोई इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन नहीं होता। जैसे ये न्यूक्लियस है, इसके सराउंडिंग हाइड्रोजन में केवल एक ही इलेक्ट्रॉन होगा। तो जब एक ही इलेक्ट्रॉन होगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन होगा नहीं, तो इन दोनों मतलब यहाँ पे कोई रिपल्सन नहीं लगेगा। लेकिन अगर कोई एटम है और इसके सराउंडिंग ढेर सारे इलेक्ट्रॉन हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन इन इलेक्ट्रॉनों के बीच क्या होगा? रिपल्सन होगा। तो मल्टीपल इलेक्ट्रॉन होने के कारण इलेक्ट्रॉन के बीच में मैक्सिमम रिपल्सन प्रोड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से एनर्जी लेवल सबशेल में स्प्लिट हो जाता है। अगर यहाँ पे हम हाइड्रोजन की बात करें तो एक ही इलेक्ट्रॉन था तो एक ही एनर्जी लेवल था, एक ही सबशेल था। लेकिन ढेर सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं तो ये स्प्लिट करते हैं, तो एक शेल, उसके बाद दूसरा शेल, उसके बाद तीसरा शेल, ये तो क्या हो जाता है, मल्टीपल क्या बन जाते हैं, शेल बन जाते हैं आपके। मल्टीपल सब शेल में क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है। एनर्जी मल्टीपल एनर्जी लेवल में सब शेल क्या हो जाते हैं, स्प्लिट हो जाते हैं। कब? जब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन होता है। फोर्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट में बोला गया एटॉमिक ऑर्बिटल से सबशेल या सब एनर्जी लेवल बनते हैं, जिससे प्रिंसिपल एनर्जी लेवल बनता है। एटॉमिक ऑर्बिटल में आपका ये क्या है, सबशेल है, और सबशेल से सब एनर्जी लेवल बनते हैं, जिनको हमने क्या बोला है, प्रिंसिपल एनर्जी लेवल। तो यहाँ से बोल सकते हैं ये हमारा एटॉमिक ऑर्बिटल हुआ। जब ढेर सारे एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपस में कंबाइन होते हैं, कंबाइन होते हैं तो ये क्या फॉर्म करते हैं, सबशेल।
और जब सबशेल आपस में कंबाइन होते हैं, सबशेल कंबाइन होंगे तो प्रिंसिपल एनर्जी लेवल फॉर्म करेंगे, प्रिंसिपल एनर्जी लेवल। ओके बेटा, आइए इसको समझते हैं। मैंने क्या बोला, एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन होंगे तो सबशेल बनाएँगे और सबशेल कंबाइन होंगे तो प्रिंसिपल एनर्जी लेवल बनाएँगे। जैसे ये आपके क्या है, एटॉमिक ऑर्बिटल्स, ये कंबाइन होंगे तो सबशेल बनाएँगे। देखिए सबशेल बन गए। अब सबशेल आपस में कंबाइन होंगे तो प्रिंसिपल एनर्जी लेवल बनाएँगे। फिफ्थ पॉइंट में क्या बोला, जो शेल होंगे जिनको हमने प्रिंसिपल एनर्जी लेवल बोला है, ये जो शेल होते हैं आपकी, ये शेल कैसे होंगे, शेल को हम अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, के, एल, एम, एन, ओ और पी। के को फर्स्ट शेल बोला गया, एल को सेकंड, एम को थर्ड, एन को फोर्थ, ओ को फिफ्थ और पी को सिक्स। ठीक, इसको समझते हैं। जैसे हमने यहाँ लिखा शेल, यहाँ हमने क्या लिख दिया आपका, ये हमारा क्या हो गया बेटा, सीरियल नंबर। यहाँ हमने लिख दिया नंबर ऑफ सबशेल, सबशेल, और ये हमारा क्या हो जाएगा, रिप्रेजेंटेशन। अब मान लो के शेल है, यहाँ पे एल शेल है, एम शेल है और एन शेल है। के सबशेल में सीरियल नंबर वन में होता है, एल हमारा सेकंड में होता है, एम थर्ड में होता है और एन फोर्थ में होता है। नंबर ऑफ सबशेल, जैसे ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के सराउंडिंग फर्स्ट शेल में एक ऑर्बिटल होता है जिसे हम एस ऑर्बिटल बोलते हैं। न्यूक्लियस के सराउंडिंग सेकेंड शेल में एस और पी ऑर्बिटल होते हैं। थर्ड शेल में क्या होता है, एस, पी और डी ऑर्बिटल होते हैं। और एस में कितने सबशेल होते हैं, तीन होते हैं, तो यहाँ क्या एक होता है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ सबशेल हम क्या लिखेंगे, वन। ये किसमें, एस में, इसको ऐसे दिखाते हैं। ठीक, अब इसमें नंबर ऑफ सबशेल कितने होते हैं, के में, क्योंकि ये सेकेंड पीरियड है तो सेकेंड में क्या होता है आपका एस होता है और पी होता है। तो कितने सब नंबर ऑफ सबशेल हो गए, टू। क्लियर। एम में देखो तो एम में आपका एस होता है, पी होता है और डी होता है। नंबर ऑफ सबशेल कितने हो गए, थ्री।
अगर हम एन में देखें तो एस, पी, डी और एफ सबशेल होते हैं, तो ये कितने नंबर हो गए, नंबर ऑफ सबशेल फोर हो गए। रिप्रेजेंटेशन कैसे करेंगे, इसमें एक ही ऑर्बिटल होता है तो इसको वन एस लिखेंगे, इसमें एस और पी होते हैं तो इसको लिखेंगे टू एस टू पी, इसमें तीन होता है तो लिखेंगे थ्री एस थ्री पी और थ्री डी, इसमें फोर होता है तो इसको लिखेंगे four S four P four D और फोर एफ। क्लियर? ये मैंने क्या बोला, शेल, शेल का सीरियल नंबर लिखा है यहाँ पे, नंबर ऑफ सब शेल कितने होते हैं और इसको कैसे हम रिप्रेजेंट करते हैं। अब जैसे हमने आपको बताया, अगर हम फर्स्ट एनर्जी लेवल की बात करें, एनर्जी लेवल कैसे, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, मान लो हमने यहाँ पे लिया प्रिंसिपल, अभी क्वांटम नंबर आपको बताया जाएगा, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ओके बेटा। अब इसमें देखो, अगर हम फर्स्ट शेल की बात करें तो एक ही एनर्जी लेवल होगा इसमें, क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन आपस में स्प्लिट करेंगे नहीं, जब वो स्प्लिट करेंगे नहीं तो एक ही एनर्जी लेवल होगा और एक ही सब शेल होगा। अगर हम सेकेंड की बात करें तो इसमें एस और पी होता है, ठीक है, तो इसका एनर्जी लेवल इससे बड़ा होगा और चौड़ा होगा, ज़्यादा होगा। थर्ड की बात करें तो ये इससे और भी ज़्यादा ब्रॉड होगा, ठीक। अब इस एनर्जी लेवल का अगर हम सबशेल ड्रॉ करें तो इसमें एक ही सबशेल होगा, इसको क्या बोलेंगे, सबशेल, सब शेल या फिर sub energy level, sub energy level, level, ठीक। इसमें टू है तो देखो इसमें टू का मतलब क्या हुआ, एक तो एस ऑर्बिटल का हो जाएगा और तीन छोटे छोटे एनर्जी लेवल किसके हो जाएंगे, पी के। तो ये हमारा वन एस है, ये टू एस है और ये टू पी है। पी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, तीन। तो ये तीन एनर्जी लेवल में, टू एनर्जी लेवल में स्प्लिट हो जाएगा। अब अगर इसकी बात करें तो इसमें क्या होता है, थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी। एस में एक ही एनर्जी होता है, एक ही लेवल होता है, पी में तीन होते हैं तो उसके लिए तीन बनेगा और डी में पांच होते हैं, one two three four five. Clear? Orbital कैसे बनाएंगे, इसका एक बनेगा, इसका कितना बनेगा तीन, इसका कितना बनेगा पाँच।
ठीक, इसमें देखो तीन बनेंगे, इसमें कितना बनेगा वन, और इसमें कितना बनेगा वन। ठीक, क्लियर। तो इस हिसाब से हम क्या बनाते हैं, एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उनके एनर्जी लेवल भी डिफरेंट डिफरेंट होते हैं और उनके ऑर्बिटल भी डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। मतलब हम ऐसा कह सकते हैं जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के सराउंडिंग एक से ज़्यादा होते हैं तो वो सबशेल और सब एनर्जी लेवल में क्या हो जाते हैं, डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं और डिफरेंट डिफरेंट, अ, एनर्जी लेवल के इलेक्ट्रॉन डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिटल में कंट्रीब्यूट हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में बोला गया कि जो सबशेल होते हैं उनको क्रमशः किससे शो करते हैं, एस, पी, डी और एफ। किससे किससे शो करते हैं, एस, पी, डी और एफ। सबशेल का नेचर व शेप डिफरेंट डिफरेंट होता है। इसका स्पेरिकल शेप होगा, इसका डम्बल शेप होगा, इसका डबल डम्बल शेप होता है और इसका थ्री डी वाला होगा जो हम कॉपी में जनरली ड्रॉ नहीं कर सकते। ठीक है, तो हर एक सबशेल का नेचर, ओके बेटा, और शेप क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट होता है। फिर से एक बार बता रही हूँ, शेल है, शेल के अंदर क्या होता है, सबशेल, ठीक है, सबशेल के अंदर क्या होता है, ऑर्बिटल, ऑर्बिटल के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन। क्लियर। अब नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट में बोला गया जो एस सबशेल होता है, अगर हम एस सबशेल की बात करें तो इसमें मैक्सिमम वन एस ऑर्बिटल होता है, जो कि मैंने अभी ऊपर आपको डिटेल में समझाया। अगर हम वन पी की बात करें, वन पी सबशेल की, एक पी सबशेल, वन पी तो होता ही नहीं, एक पी सबशेल की बात करें तो एक पी सबशेल में थ्री पी ऑर्बिटल होते हैं। क्लियर बेटा। ऐसे ही अगर हम एक डी और सबशेल की बात करें तो एक डी सबशेल में फाइव डी ऑर्बिटल होते हैं। ठीक, किसी भी सबशेल में ऑर्बिटल की संख्या क्या होती है, एन स्क्वायर होती है, एन स्क्वायर। जैसे मान लो आपके पास शेल है, शेल कौन कौन से, के, एल, एम और एन है। ठीक, सबशेल क्या हो जाएगा, सबशेल हो जाएगा आपका वन टू थ्री फोर। कैसे होगा देखो, वन में एक एस होता है, टू के लिए मतलब एस और पी, थ्री के लिए क्या हो जाएगा एस पी और डी, और फोर में क्या हो जाएगा एस पी डी और एफ। ठीक, अगर हम इसमें नंबर्स काउंट करें तो इसमें एक ही है, ठीक, अभी मैंने क्या बोला है, किसी भी सबशेल में ऑर्बिटल की संख्या क्या होती है, एन स्क्वायर। इसी का हम क्या कर दें, स्क्वायर। इसका अगर हम स्क्वायर करेंगे तो फोर होगा, टू का स्क्वायर करने पे क्या हो जाएगा, फोर होगा। तो एक एस का और तीन पी का कितने ऑर्बिटल हो गए, फोर। इसका स्क्वायर करेंगे तो नाइन होगा। देखो कैसे, एक एस ऑर्बिटल, तीन पी ऑर्बिटल, पाँच डी ऑर्बिटल, टोटल कितने हो गए, नाइन। इसका अगर हम स्क्वायर करें फोर का तो कितना होगा, सिक्सटीन। इसका काउंट करो, देखो वन, पी के लिए थ्री, डी के लिए फाइव और एफ के लिए सेवन, तो ये कितने हो जाएंगे, सिक्सटीन। तो इसी अगर हम सेल का जो नंबर है उसी को हम स्क्वायर कर दें, मान लो एन स्क्वायर कर दिया तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, सब शेल के इक्वल हो जाएगा। तो I hope आपको मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी समझ में आई होगी। क्लियर? कुछ और पॉइंट भी थे जो electron cloud model of hydrogen atom था, मतलब एक इलेक्ट्रॉन है, इसके सराउंडिंग इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं तो ये क्लाउड बना लेते हैं, क्लाउड के फॉर्म में रहते हैं। तो हाइड्रोजन के एक एटम में न्यूक्लियस में एक क्या होता है, इस यहाँ पे एक प्रोटॉन होता है और एक इलेक्ट्रॉन होता है। प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज कैरी करता है और इलेक्ट्रॉन क्लाउड के फॉर्म में नेगेटिव चार्ज कैरी करता है। अब आता है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हर तरफ इक्वल नहीं होती, कभी यहाँ ज़्यादा होगी, कभी यहाँ ज़्यादा होगी, कभी यहाँ ज़्यादा होगी और कभी यहाँ ज़्यादा होगी। इलेक्ट्रॉन क्लाउड की डेंसिटी जिस रीजन में सबसे ज़्यादा होती है, जिस रीजन में मैक्सिमम होती है, वहाँ पे इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी भी सबसे मैक्सिमम होती है और उसी मैक्सिमम रीजन को हम क्या बोलते हैं, ऑर्बिटल्स बोलते हैं। ठीक है, एटॉमिक ऑर्बिटल्स बोलते हैं। न्यूक्लियस के चारों ओर वो थ्री डी स्पेस जहाँ पे इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है, उस थ्री डी स्पेस या रीजन को हम एटॉमिक ऑर्बिटल बोलते हैं। ये क्या था, ये हमारा मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी था, जिसे किसने दिया था, Schrodinger ने दिया था। और Schrodinger ने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को एज अ वेव फंक्शन माना था। तो I hope आपको Schrodinger wave, uh, modern atomic theory समझ में आई होगी। सारे पॉइंट्स को अगर आप भूल रहे हो या नहीं समझ में आ रहा तो एक बार वीडियो को फिर से देखिए, आपको सारे points to the point clear आ जाएंगे। Thank you.